इस लेक्चर में प्रिंसिपल ऑफ Reasonable Accommodation के बारे में डिस्कस करेंगे। ये सिद्धांत है क्या Reasonable Accommodation का और अभी रिसेंटली न्यूज में क्यों है? न्यूज में है कर्नाटक हाई कोर्ट के वर्डिक्ट की वजह से। जो हिजाब केस का वर्डिक्ट आया फैसला, उसमें मुस्लिम गर्ल्स की सारी आर्गूमेंट रिजेक्ट कर दी है कर्नाटक हाई कोर्ट ने। किसके बेसिस पे? उन्हें क्या है, जो हेड स्कार्फ हिजाब पहनने से इनकार कर दिया कि स्कूल कॉलेजेस में वो पहन के नहीं आ सकती। किसके बेस पे? प्रिंसिपल ऑफ Reasonable Accommodation के आधार पे। तो ये क्या है प्रिंसिपल जानेंगे। कोर्ट ने क्या कहा? कोर्ट ने देखो फेवर नहीं किया किसी भी चेंज और एडजस्टमेंट करने का। कोर्ट ने कहा कि स्टूडेंट देखो जो भी यूनिफॉर्म रूल है उनको ही मानना पड़ेगा और उन्हें ये आज़ादी नहीं दी कि वो अपना बिलीफ या प्रैक्टिसेस हैं उसको स्कूल कॉलेजेस में प्रैक्टिस कर सकती हैं। ये मेंटेन रखा पहले ही अपना जो डिसीजन दिया था कर्नाटक हाई कोर्ट ने। क्या है ये principle of Reasonable Accommodation? Principle of Reasonable Accommodation का मतलब है इक्वलिटी प्रमोट करना, समानता, पॉजिटिव राइट को ग्रांट करना, जो अधिकार हैं उनको देना और जो इक्वलिटी है समानता उसको प्रमोट करना। साथ साथ ये डिस्क्रिमिनेशन को प्रिवेंट करता है प्रिंसिपल, ये सिद्धांत कि किसी के साथ भी भेदभाव नहीं होना चाहिए। किसके आधार पे? डिसेबिलिटी के आधार पे। मान लो कोई अपंग है, डिसेबल है, किसी का हाथ पांव खराब है, उसके आधार पे किसी के साथ भेदभाव नहीं होना चाहिए। हेल्थ कंडीशन के आधार पे भी नहीं होना चाहिए। किसी को ऐसी बीमारी है कि वो ठीक नहीं हो सकती कि उसके आधार पे उसके साथ भेदभाव किया जाए, ऐसा नहीं हो सकता। या कोई पर्सनल बिलीफ के आधार पे भेदभाव नहीं हो सकता। तो ये प्रिंसिपल जो Reasonable Accommodation जो यहाँ पे रेस्ट्रिक्शन लगाई है वियरिंग ऑफ हिजाब, किसके आधार पे? पर्सनल बिलीफ के आधार पे। क्योंकि अगर स्कूल या कॉलेजेस में लड़कियाँ हिजाब पहन के आएँगी, स्कार्फ, और लड़कियाँ पहन के नहीं आ रही, तो सबसे डिफरेंस दिखेंगी, सबसे अलग दिखेंगी, डिफरेंट दिखेंगी। तो ये एक तरह से क्या हो गया, डिस्क्रिमिनेशन हो गया, भेदभाव। तो इसको बचाता है, रोकता है प्रिंसिपल ऑफ Reasonable Accommodation. और क्या क्या आते हैं इसमें प्रिंसिपल ऑफ Reasonable Accommodation में? पॉजिटिव ऑब्लिगेशन, स्टेट की ये पॉजिटिव ऑब्लिगेशन बनती है। स्टेट का ये जिम्मेदारी है कि वो स्टेट हो या प्राइवेट पार्टी हो, उनकी जिम्मेदारी है कि वो पर्सन विद डिसेबिलिटी को, अगर कोई मान लो ऐसा स्टूडेंट है वो डिसेबल है, तो उसके लिए एडिशनल सपोर्ट दिया जाए। तो ये भी principle of Reasonable Accommodation ensure करता है, सुनिश्चित करता है कि अगर उसका सोसाइटी में आप फुल एंड इफेक्टिव पार्टिसिपेशन चाहते हो तो उसको एडिशनल सपोर्ट दी जाए। किसको? डिसेबल पर्सन को। जैसे मान लो कोई लिख नहीं सकता बंदा या चल नहीं सकता बंदा, तो उसके लिए स्कूल कॉलेज में क्या हो, व्हील चेयर हो, तो ये क्या एडिशनल सपोर्ट दी जा रहे हैं। ये कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं हुआ, क्योंकि ये बंदा चल नहीं सकता, पैर नहीं है, तो इसके लिए चेयर, व्हील चेयर दे दी गई, पहिए वाली कुर्सी दे दी गई।
ताकि वो आ सके सही से और अपनी पढ़ाई पूरी कर सके। तो ये सब आते हैं रीजनेबल अकोमोडेशन में। कैसे काम करता है ये प्रिंसिपल? जनरल जो जनरल प्रिंसिपल है रीजनेबल अकोमोडेशन का, वो प्रोवाइड करता है कि जब तक कोई हार्डशिप ना रहे तो ये अकोमोडेशन के कारण कोई हार्डशिप ना रहे, तब तक तो जो भी प्रोसीजर है नॉर्मल रहे, लेकिन अगर हार्डशिप रहे तो वहाँ पे ये प्रिंसिपल काम करता है। जैसे 2016 में आईएलओ ने कुछ प्रैक्टिकल गाइडलाइंस दी डाइवर्सिटी को प्रमोट करने के लिए और जैसे फिजिकली हैंडीकैप्ड जो पर्सन है उनका इंक्लूजन के लिए। आईएलओ मतलब इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है ये, जो इंटरनेशनली लेबर वर्कर के लिए, फिजिकली हैंडीकैप्ड वगैरह के लिए रूल्स वगैरह बनाती है। इसने चार कैटेगरी वर्कर की डिफाइन करी। कुछ रूल्स के लिए आईएलओ ने चार कैटेगरी डिफाइन की। पहली वर्कर्स विद डिसेबिलिटी, ऐसे वर्कर है कर्मचारी कोई फैक्ट्री में काम करते हैं वो डिसेबल है, उनके लिए कुछ गाइडलाइंस दी। दूसरी guidelines the workers living with H I V and AIDS, जिनको एच I V AIDS वगैरह है उनके लिए। तीसरी गाइडलाइंस दी जो प्रेग्नेंट वर्कर्स हैं या ऐसी फैमिली जो जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मतलब फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनके लिए प्रेग्नेंट वर्कर्स। नेक्स्ट वर्कर आते हैं ऐसे जो पर्टिकुलर रिलीजन या बिलीफ से आते हों, इनके लिए गाइडलाइंस दी आईएलओ ने कि इनके लिए स्पेशल प्रोविजन की जाए किसी फैक्ट्री में, किसी अकोमोडेशन में, ताकि ये अपना काम सही से कर सकें। अकोमोडेशन का मतलब क्या होता है? अकोमोडेशन का मतलब होता है मॉडिफाइड वर्किंग एनवायरनमेंट। मान लो कोई ये बिल्डिंग है, बिल्डिंग में सीढ़ियाँ हैं, सीढ़ियाँ नॉर्मल पर्सन जा सकता है, लेकिन भाई साहब जिसका पैर टूटा हुआ है, दोनों पैर ही नहीं है, वो कैसे जाएगा? तो उसके लिए क्या हो सकता है, या तो देखो रैंप बनाए वो ऐसा इंक्लाइन रैंप ऊपर तक चढ़ने के लिए और व्हील चेयर से ये बंदा चढ़ सके, या फिर स्पेशली उसके लिए लिफ्ट इंस्टॉल करे बिल्डिंग में, लिफ्ट से वो जा सके। लिफ्ट में तो नॉर्मल बंदा भी जा सकता है, लेकिन वो भी तो जा सके नॉर्मल बंदे की तरह जिसके हाथ पैर नहीं है मतलब। तो ये क्या हो गया, मॉडिफाइड वर्किंग एनवायरनमेंट हो गया किसी बिल्डिंग में। या shortened and staggered working hour, मान लो कोई वुमन प्रेग्नेंट है, ज़्यादा घंटे तक काम नहीं कर सकती, उसके लिए कम घंटे करना, तो ये भी क्या आ गया, अकोमोडेशन में आ गया। या एडिशनल सपोर्ट देना किसके लिए, सुपरवाइजरी स्टाफ के लिए, या सुपरवाइजरी स्टाफ से एडिशनल सपोर्ट देना किसी को। जैसे मान लो कोई बंदा हैंडीकैप्ड है, हाथ खराब है, उसके लिए राइटर उपलब्ध कराना एग्जाम में, तो ये क्या हो गया, अकोमोडेशन हो गया। रिड्यूस्ड वर्क कमिटमेंट, मान लो कोई बंदा काम नहीं कर सकता, बीमार है, उसके लिए जो टाइम है वर्क का वो कम कर देना, ये सब किस में आते हैं, अकोमोडेशन में।
जो सूटेबल चेंजेस किए जाते हैं रिक्रूटमेंट प्रोसेस में, वो भी सब इसी में आते हैं अकोमोडेशन में। जैसे मान लो रिटर्न टेस्ट है या साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर दे इंटरप्रेटर दे दिया इंटरव्यू के दौरान, कोई बंदा बोल नहीं सकता, वो गूँगा है, उसका इंटरव्यू है, मान लो यूपीएससी का इंटरव्यू है भाई साहब, तो यूपीएससी के जो इंटरव्यूअर बोर्ड हैं वो क्या करेंगे, एक ऐसा बंदा लेके आएँगे जो साइन लैंग्वेज को समझ सके, क्योंकि वो बंदा क्या है, इशारों में अपनी बात समझा सकता है। जब वो इशारों में बोलेगा, मान लो ए बंदा इंटरव्यू दे रहा है, इसको गूँगा है, ये बोलना नहीं आता, इसके लिए तीसरा बंदा हायर किया जो इसकी साइन लैंग्वेज को, इशारों की जो भाषा है उसको समझ सके। अब ये इसकी भाषा समझ के यूपीएससी जो इंटरव्यू ले रहे हैं इंटरव्यू बोर्ड, उसको बताएगा। तो ये जो स्पेशल अरेंजमेंट किया गया है ये क्या है, अकोमोडेशन है, ये अकोमोडेशन की फॉर्म है। या रिटर्न टेस्ट के लिए दूसरा बंदा स्क्राइब दिया गया, स्क्राइब का मतलब उसे दूसरा बंदा हायर कर किया है उसके लिए लिखने के लिए, उसको बोलेंगे स्क्राइब। तो सिग्निफिकेंस क्या हो गया इसका, रीजनेबल अकोमोडेशन प्रिंसिपल का क्या हो गया इसका सिग्निफिकेंस, इंपॉर्टेंस। इंपॉर्टेंस तो यही हो गया ना कि जो बैरियर बाधाएँ हैं समाज में, जो इक्वलिटी को रोकते हैं, समानता को रोकते हैं, डाइवर्सिटी को रोकते हैं, इंक्लूजन, दूसरे बंदे को समाज में इंक्लूजन को रोकते हैं, उन सब बाधाओं को रोकता है प्रिंसिपल ऑफ रीजनेबल अकोमोडेशन, और इक्वलिटी को प्रमोट करता है, समानता को ये प्रमोट करता है। लीगल पोजीशन क्या है हमारे इंडिया में, कुछ कानून बने हुए हैं क्या ऐसे अकोमोडेशन को प्रमोट करने के लिए बने हुए हैं? 2016 का एक है एक्ट कानून, rights of people with disabilities act 2016, इसमें रीजनेबल अकोमोडेशन को डिफाइन किया गया है। नेसेसरी या अप्रोप्रिएट मॉडिफिकेशन या एडजस्टमेंट, आवश्यक या अप्रोप्रिएट मॉडिफिकेशन कर दें किसी बिल्डिंग में या किसी प्रोसेस में, हायरिंग के प्रोसेस में, ताकि पर्सन विद डिसेबिलिटी, जो ऐसा पर्सन है जो फिजिकली हैंडीकैप्ड है, वो कुछ काम नहीं कर सकता, तो उसको उसके राइट देने के लिए इक्वली राइट एंजॉय कर सके दूसरे पर्सन की तरह, तो उसके लिए कुछ चेंजेस करना रूल्स में या बिल्डिंग में, ये है रीजनेबल अकोमोडेशन। ये डिफाइन किया गया कहाँ पे, इस एक्ट में, 2016 के एक्ट में। अदर फैक्ट इसमें क्या है, यूनाइटेड नेशन का कानून है भाई साहब, मतलब रूल्स हैं, United Nation convention on the rights of people with disability, handicapped लोगों के लिए। इसका आर्टिकल 2 कहता है इस कन्वेंशन का, कन्वेंशन मतलब एक ट्रीटी है, संधि है, एग्रीमेंट है ये मान लो। इसका आर्टिकल 2 कहता है ये पर्सन विद डिसेबिलिटी के लिए, जो हैंडीकैप्ड पर्सन है उनके लिए। उसमें भी ये सेम प्रिंसिपल जो है ना 2016 के एक्ट में, ये सेम प्रिंसिपल है, और हमने ये सेम प्रिंसिपल इस आर्टिकल 2 से ही लिया है यूनाइटेड नेशन के कन्वेंशन से। तो सेम इसी में यही कहता है कि ताकि पर्सन विद डिसेबिलिटी है, जो अपंग पीपल है, उसके राइट को इक्वली एक्सेस कराया जा सके और उसको इंश्योर किया जा सके, इक्वल राइट, फंडामेंटल राइट हो या ह्यूमन राइट हो किसी कंट्री में, इसके लिए ये प्रिंसिपल अकोमोडेशन का है, जो रीजनेबल अकोमोडेशन का जो प्रिंसिपल है ये दिया गया इस आर्टिकल में।
कुछ सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट है इसके रिगार्डिंग। 2016 का एक जजमेंट है, Jija Ghosh and others versus Union of India and others का केस है। सुप्रीम कोर्ट ने इसमें कहा था कि इक्वलिटी क्या है, इसका मतलब ये नहीं है कि डिस्क्रिमिनेशन को प्रिवेंट करना ही नहीं है, इससे भी बियॉन्ड जाती है। इसका मतलब ये है अगर कोई पर्सन कोई पर्सन जैसे डिसेबल है उसको स्पेशल एडिशनल बेनिफिट देना, ये क्या है, ये पॉजिटिव राइट है, अफर्मेटिव एक्शन है, रीजनेबल अकोमोडेशन में आता है, यानी कि ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं समझा जाएगा। अगर लगे भाई साहब कि सब लोगों के लिए समान फैसिलिटी होनी चाहिए तो वो कहेंगे कि सिर्फ फिजिकल हैंडीकैप्ड पर्सन को ही क्यों दी जा रही है लिफ्ट की फैसिलिटी, नॉर्मल पर्सन को क्यों नहीं दी जा रही, क्योंकि वो बंदा भाई साहब चल नहीं सकता। तो ये डिस्क्रिमिनेशन में नहीं आएगा, क्योंकि उस पर्सन को जो नॉर्मल पर्सन है उसके तरह अधिकार दिए जा रहे हैं, उसके समान लाया जा रहा है। तो ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये पॉजिटिव राइट होते हैं, अफर्मेटिव एक्शन में आते हैं, रीजनेबल अकोमोडेशन में आते हैं। एक जजमेंट है 2021 का ही, विकास कुमार वर्सेस यूपीएससी। इसमें देखो यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन को ये डायरेक्शन दी थी और कोर्ट ने अलाउ किया था कि यूपीएससी स्क्राइब दे। स्क्राइब का मतलब है एक बंदा हायर करे जो बंदा लिख नहीं सकता। एक बंदा कैंडिडेट था, यूपीएससी का एग्जाम दे रहा था, वो डिसग्राफिया नाम की डिसीज से वो प्रभावित था। डिसग्राफिया को राइटर्स क्रैम्प भी बोलते हैं, मतलब उसके हाथ खराब थे, दोनों हाथ, वो लिख ही नहीं सकता था। तो उसके लिए कोर्ट ने अलाउ किया स्क्राइब। स्क्राइब का मतलब है एक बंदा हायर किया जो उसकी जगह पे लिख सके, वो बोल सकता है तो वो बोल के बताए और वो लिखे उस क्वेश्चन के आंसर। तो ये कैटेगरी में आता स्पेसिफाई किया कि डिसेबिलिटी जो जिसकी एक्सटेंट, एक्सटेंट लिमिट है 40% तक, तो ये सिर्फ क्या इंश्योर करता है, ये रीजनेबल अकोमोडेशन ही प्रोवाइड करता है ताकि उस बंदे के साथ कोई भी डिस्क्रिमिनेशन ना हो, भेदभाव ना हो। तो ये रीजनेबल अकोमोडेशन में ही आता है इस तरह के राइट इंश्योर कराना किसी डिसेबल पर्सन को। तो यही था इस लेक्चर में।